बॉर्निंग दोस्तो उसके बाद है पास्ट कॉंटिनिव स्टेंस में हम कैसे एक्टिव को पैसिम बदलेंगे इनके उपर मैं एमसी क्यू लेके आऊंगा जब एमसी क्यू प्रैक्टिस करेंगे चैप्टर वाइज तो उसमें आपके जो भी डाउट होंगे वह और भी अच् आइड फॉम हो जाएगी जैसे कि आई वोज इटिंस माई लंच यह हमारे एक्टिव में तो माई लंच वोज लंच इंग अन्यों फॉम लंट से बता है बीग थर्ड फॉम क्या बनेगी इटिंग की एटटं किसके दोबारा आई बोले तो मी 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 के दोबारा बाई मी they were pulling पूलिंग की थर्ड फोम क्या बनेगी पूल्ड और डाउन अब यहां पे आप अगर डूर को दिखाना चाहते हैं तो बाई लगाके बाई देम लिख सकते हैं तो वह हमारा ठीक हो जाएगा फूचर कॉंटिनियूस टेंस एफ सीटी एफ सीटी बोले तो फूचर कॉंटिनिय स्टेंस में बी का यूज होता है और पैसी वोईस में भी वर्ब का यूज होता है इसलिए नो पैसी वर्ब और फूचर कॉंटिनियूस टेंस तो इसकी कोई फूचर कॉंटिनियूस टेंस पैसी जो इसकी वोईस होगी वो नहीं बनती है फूचर कॉंटिनियूस टेंस की ठ हम लगाते हम तो इसमें पहले भी बॉन Top पर जो पेसिव में रो 75 यह वह नहीं बना सकते ठीक है बेसे परफेक्ट एंस में देखो इसका एक्टिव और क्या स्थने होता है है ओर है फुल रेस में वर्ब की थर्ड़ॉम देगी यह हमारा एक्टीस ट्रक्टर भाक इन have been लगके वर्ब की third form बन जाएगी जैसे कि example देखो she has वर्ब की third form done homework अब ये तो हमारा active में होगे पैसिम बन लेंगे homework singular होगा has been done by किसके दिवारा her तो ये हमारा इसका passive हो जाएगा you have passed the exam have आ गया past verb की third form आ गई the exam ये हमारे active होगे पैसिम बन लेंगे था exam singular होगा तो क्या बनेगा has the exam has been verb की third form क्या बनेगी past by किसके दिवारा you you have beaten him तो यहां पर क्या है have have के साथ में verb की third form my beaten तो him का क्या बनेगा he has been beaten verb की third form by us we क्या बन जाएगा us के बाद एक और example है he has verb की third form sent me a present अब यह हमारे active होगा पैसे में बदलेंगे a present has singular यह present singular होगा ना तो singular के लिए verb क्या है has के साथ में क्या था been bean bean के साथ में verb की third form sent to me किसके दवारा by him ही क्या बन जाएगा तो यह हमारा passive में हो जाएगा उसके बाद है past perfect tense का structure क्या होता है active form में active voice में had और verb की third form तो इसको हम passive में change करें क्या बनेगा had plus bean और verb की third form for example they had done verb की क्या है third form है homework they had done homework यह हमारे active में होगे passive मतलेंगे homework had singular हो गया ना homework तो had been done verb की third form by them he had completed the work अब यहाँ पर देखो had completed the work तो भहिया इसको हम change करेंगे passive में the work had been verb की third form completed by him the man had constructed the bridge तो भी है यह हमारे active में है इसको passive मतलेंगे the bridge had been constructed verb की third form by the man यह हमारा इसका passive हो जाएगा future perfect tense में क्या है देखो active का structure क्या है will sell have verb की third form और passive का structure क्या बन जाएगा will sell have verb की third form for example he will have told verb की third form me यह हमारे active के passive मतलेंगे I shall have been verb की third form told by किसके दोबरा he तो he के बन जाएगा him यह हमारा passive बन गया I will have verb की third form completed the task by tomorrow तो the task will अब task के लिए हम will use करेंगे I के साथ में sell आता है will के साथ में फिर आगे क्या था structure have been completed by किसके दोबरा by me और फिर अगर आप time भी दिखा रहे हो by कब तो by tomorrow यह भी आप लिखा सकते हो तो यह भी specific में ठीक है sentence we shall warn you अब sell वो अब की third form यह हमारा किस में हो गया यह हमारा active में हो गया भी यह यहाँ पर have भी आता यार यह मैंने नहीं लिखा तो we shall have warned you अब यह तो हमारा active में हो गया future perfect tense की बात कर रहा है अब इसको अब पैसिव बन लेंगे तो you will have been been ठीक है और क्या वब की third form आएगी वब won को क्या बन जाएगा won यहाँ पर भी won नहीं आएगा won आएगा यहाँ पर भी यह वब की third form आएगी मैंने won ही लिख रखे तो यहाँ पर won बन जाएगी और इसको आप doer दिखाओगे तो by us यह हमारा passive बन जाएगा कभी कभी न कुछ क्यूशन ऐसे होते हैं जो एक्जाम में ही गलत आते हैं तो उनको यह तो अटेंप्ट मन करो प्रैक्टिस होने के बाद ना आपको खुद आज जम जाएगा कि हाँ यह कुशन गल्च लिख रखा है इस तक्सरी गल्च लिख रखा है उसके बाद है परजेंट परफेक्ट कॉंटिन्यूस टेंस पास्ट परफेक्ट कॉंटिन्यूस टेंस फ्यूचर परफेक्ट कॉंटिन्यूस टेंस फ्यूचर कॉंटिन्यूस टेंस क पैसी वोईस नहीं बनता because इन चारो टेंस में पहले से ही बीन और बी का यूज होता है इन्टेरोगेटिव सेंटेंस अगर कुश्चन डू या डज से हो तो पैसी वोईस बनाते समय डू डज के स्थान पर इस एम आर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज होता है फूर एक्जामपल ये इन्टेरोगेटिव मतलब पूछने वालो जो कुश्चन होते है डज सी प्ले चेस तो यहाँ पे हमने क्या होता है डू और डज के स्थान पर इस एम र का यूज होता है अब डू होगा तो वो क्या होगा plural होगा डज होगा वो singular होगा हमने तो school time से यह पढ़ा है तो डज यूज होगा डज सी भाइ singular लडकी है तो उसके लिए डज यूज होगा डज सी play chess तो यहाँ पे क्या बनेगा कैसे बनाएंगे इसको इज chess क्योंकि जो passive बनेगा वो भी तो interrogative में बनाएंगे न तो यह जो is use हुआ है यह किस के लिए use हुआ है chess के लिए is chess played by her तो अब की third form यूज हुए बिलकुल ठीक है और doer दिखाने के लिए हम by लगाते ही लगाते हैं तो यहाँ पे सीखा क्या बन जाएगा her बाद एक और example है do I know you तो भी या you are आपने सुना होगा तो question यह तो active होगे passing battling कैसे बनेंगे are you known to me वब की third form कर दिया इसने यहाँ पे क्या था यह वब की first form थी और non के बाद में क्या है to me उसके बाद एक और example है did he plan an excursion to mountains excursion का मतलब होता है share करना तो इसका हम यह हमार active में कैसे बनेंगे वैसे तो interrogative है ना interrogative sentence हो गया तो यह active में rule के शाब से यह rule था तो इसका हम पैसिम कैसे बनाएंगे did he plan an excursion to mountains तो एक तो यह past की बात कर रहा है पास्ट के लिए क्या आएगा was an excursion to mountains किसके दवार अब कि क्या third form यूज करेंगे ना तो plan by him अब यहां पे आप एक देखोगे बी की form क्योंकि पास्ट की बात हुई है तो यहां पर is mr नहीं वोज वर का यूज हो का बी की form में ठीक है बी की second form क्या है वोज वारी तो है ना तो यहां पर वोज का यूज हो और excursion के लिए यूज हो है हमारा वोज ठीक है टू कहां पे excursion कहां पे हो का mountains में और इस plan का यह वब की क्या है फर्स्ट फोर्म है यह वब की फर्स्ट फोर्म है तो इसको वब की third form में क्या कर दिया plan और यह किस के दवारा by him जो ही है उसके दवारा तो ऐसे भी question आ एक्जाम में पूछे जाते है I think यह previous year का ही question है जो मै कैसी वोइस में did के स्थान पर वोज वर वही जो मैंने आपको पता है का वब की third form के साथ use होगा for example did see answer the questions तो यहां पर यह interrogative active में है तो इसका क्या बनेगा वोज दिक्विश्चन आंच्वर्ड वब की third form किसके दवारा by see तो by her